Hey there and welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri. और Git के इस tutorial के अंदर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हम किसी remote repository पर कैसे वर्क कर सकते हैं। सो गाइस, पिछले काफ़ी सारे वीडियोस हमने Git पर देखे और उनमें आप लोगों ने repository क्या होती है ये चीज़ समझ लिया होगा। ये जो वर्ड है वो Git से रिलेटेड है, मतलब Git क्या करता है, आपका जो भी प्रोजेक्ट है या फिर जो भी आपकी फाइल्स हैं उनकी जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेता है और वो फिर Git repository कहलाती है। ओके, तो एक remote repository पर अगर आपको काम करना हो, remote repository का मतलब होता है एक ऐसी repository जो कहीं पर, एक ऐसी repository जो कहीं पर ऑनलाइन सर्वर पे पड़ी है, सपोज GitHub पे है या बिट बकेट पे है, ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको Git की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं या Git के सर्वर्स हैं। तो जैसे आप GitHub की बात करें या बिट बकेट की बात करें, तो एक repository जो GitHub पे पड़ी है वहां से आप क्या कर रहे हो, उसको remotely एक्सेस कर पा रहे हो। This is called a remote repository. Okay, तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले एक फोल्डर बनाएंगे। जैसे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर डेस्कटॉप पर ये फोल्डर बना रखा है Git प्रोजेक्ट, और मैं क्या करूँगा, मैं पहले इसके अंदर आता हूँ और एक नई फाइल बना देता हूँ इंडेक्स डॉट, या फिर मैं एक file one dot T X T करके एक फाइल बना देता हूँ। ठीक है, तो ये एक text file हो जाएगी मेरी। ठीक है, और मैं इसको ओपन करता हूँ और इसमें कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ। ठीक है, हेलो देयर, ये एक टेक्स्ट लिख दिया मैंने। और इसी तरीके से मैं एक फाइल टू बनाता हूँ और उस फाइल टू में भी मैं एक टेक्स्ट लिख दूंगा। ठीक है, ये फाइल टू और ये हम लोग लिख देते हैं welcome to W S cube. Okay, तो file one and file two दो फाइल्स बन गई मेरी। अब मैं यहाँ राइट क्लिक करूंगा और Git बैश हियर, ठीक है, Git बैश पर इसको लोड कर देंगे हम लोग। और मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, git hyphen hyphen git config hyphen hyphen list. ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ यूजर नेम और ईमेल जो है वो मैंने क्या कॉन्फ़िगर कर रखा है। ठीक है, तो दो चीज़ें हम लोगों ने यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में रखी हुई है। और क्लियर कर देता हूँ मैं एक बार क्लियर कमांड का यूज़ करके, और फिर हम लोग यहाँ चलाएंगे Git init। ठीक है, Git init क्या करेगा, इस repository को Git के हवाले कर देगा। Git को बोल देगा it is your responsibility कि इसमें क्या क्या होता है वो ट्रैक करो। ठीक है, तो ये Git नाम का एक फोल्डर यहाँ पर ऐड हो गया। Then हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ लिखेंगे Git स्टेटस, और Git स्टेटस लिखते ही आपको पता चल जाएगा कि अच्छा ये दो फाइल्स जो है वो अभी यहाँ पर हम लोगों ने जस्ट बनाई थी या बची हुई है। और एक छोटी सी चीज़ और है, मैं यहाँ पर इसको हिडन फाइल्स जो है इनके एक्सटेंशंस को मैं कर देता हूँ चेक, और ये actually dot T X T dot T X T दो बार आ गया, तो एक बार इसको रिजॉल्व कर लेते हैं हम लोग, और इसको मैं लिख देता हूँ डॉट टी एक्स टी। ठीक है, और फिर से मैं यहाँ चलाता हूँ Git स्टेटस, तो file one dot T X T dot T X T actually ये इस वजह से हो रहा है because आ, ये जो मैंने फाइल नेम एक्सटेंशन है उसको चेक नहीं कर रखा था और मैंने अपनी मर्जी से इसको टी बना दिया, ठीक है। कोई नहीं, चलिए मैं इसको रीनेम कर देता हूँ एक बार। और अब हम लोग क्या करेंगे, ये फाइल्स तो एज इट इज़ रहेगी, बस मैं वापस यहाँ पर क्लियर करके एक बार चला देता हूँ गिट स्टेटस। तो गिट स्टेटस चलाते ही अब ये आपको बोल रहा है कि दो फाइल्स है जो अनट्रैक्ड है, तो आपने बोला ठीक है ट्रैक करो, गिट ऐड, और इन दोनों फाइल्स को ट्रैकिंग में ले लो। अब आप जब गिट स्टेटस लगाओगे तो ये क्या बोलेगा, टू बी कमिटेड। ये दोनों फाइल्स किस में पड़ी है, टू बी कमिटेड में पड़ी है, अभी इनको कमिट करना है आपको, ठीक है। तो चलिए इनको कमिट भी कर लेते हैं हम लोग। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो अब तक हम लोगों ने पिछले सारे वीडियोस में देखी है। और git commit hyphen m and first commit, ठीक है। आप इनिशियल कमिट भी लिख सकते हो, फर्स्ट कमिट भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। अब ये जो काम है हमने वो कहाँ किया है, हमारे लोकल सिस्टम पे किया है। अब मैं क्या करूंगा, एक remote repository बनाऊंगा और ये सारा काम उधर पुश करूंगा। तो पुश करने का मतलब क्या होता है, पुश करने का मतलब होता है आप अपने लोकल काम को, लोकल जो भी आपने जितने भी टास्क किए हैं, जो भी कोड लिखा आपने, वो सारा आप क्या कर रहे हो, एक remote repository में पुश कर रहे हो। This is called pushing, ठीक है। आप कोड को पुश कर रहे हो। और फिर उसका ही अपोजिट होता है पुल। पुल में आप क्या करते हो, कोड को remote repository से लोकल सिस्टम पे लेके आते हो। तो पुश एंड पुल दो फेज होते हैं। पुश में आप डेटा को लोकल से रिमोट पे भेजते हो और पुल में आप क्या करते हो, रिमोट से लोकल में लेके आते हो, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको क्लियर कर देते हैं एक बार और चलते हैं हमारी ब्राउज़र पर। और यहाँ पर ब्राउज़र पर मैं लिखूंगा github.com, ठीक है। github.com पर आपको आ जाना है। github.com क्या है, एक टाइप का सर्वर है जो गिट की सर्विसेज आपको प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट बना लेना है, क्योंकि मैंने अकाउंट बना रखा था तो तुरंत से ये लॉगिन हो गया। और अब हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इधर एक क्लिक करेंगे ऊपर प्लस पे और एक न्यू repository बनाएंगे, ठीक है। और एक न्यू repository में हम लोग, जैसे मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ यहाँ गिट डेमो, ठीक है। गिट डेमो नाम से मैं एक repository बना रहा हूँ जो मेरे नाम के अगेंस्ट बन जाएगी, ठीक है, गिट डेमो। और एक पब्लिक repository रखेंगे अभी इसको और क्रिएट repository पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो एक नई repository जो है यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी, नई रिपो क्रिएट हो जाएगी। आप repository बहुत बड़ा वर्ड है तो रिपो भी कह सकते हो। तो एक नई repository यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, इसको लेके जाना है हमारे लोकल सिस्टम पर, ठीक है। इसको हमें अपने लोकल सिस्टम पर लेके जाना है। और ये हिडन फाइल्स मैंने वापस चेक कर लिया ताकि गिट का फोल्डर मुझे यहाँ पर दिखता रहे। ओके, अब इसको हम लोगों को अपने लोकल सिस्टम पर ले जाने के लिए कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। तो क्योंकि हम लोगों की एक repository ऑलरेडी क्रिएटेड है, मैंने आपको वो करके दिखा दी, तो हम लोग सेकंड स्टेप जो है वो उसको फॉलो करेंगे और ये लगाएंगे git remote and add origin, ठीक है, GitHub, और ये वाला पूरा जो कोड है हमारा वो चलाएंगे, ठीक है। तो मैं कॉपी करता हूँ इसको यहाँ से और यहाँ पर लेके आता हूँ और मैं शिफ्ट के साथ एंटर प्रेस करके इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, Git remote ऐड। क्या करना है आपको, रिमोट से कुछ ऐड करना है। क्या ऐड करना है, ये जो origin दिया हुआ है ना, इस पूरे को आपको ऐड कर लेना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे आप इसको चलाएंगे तो ये आपका जो डेटा है वो जो आपकी repository है वो उस रिमोट से यहाँ पर मर्ज हो चुकी है, या एक तरीके से आप कह सकते हो जुड़ चुकी है, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर चलाता हूँ अब Git, और एक नेक्स्ट जो कमांड है वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर Git ब्रांच मेन, मेन तो डिफॉल्ट में बनी हुई रहती है, हम लोग सीधा पुश करते हैं इसको। तो Git push origin, ठीक है, और या फिर मैं एक बार Git स्टेटस चलाता हूँ फिर से, Git स्टेटस, तो मास्टर नाम से आपका ये कमेंट बना हुआ है यहाँ पर, और मैं लगा देता हूँ Git push origin और मेन, ठीक है। तो Git push origin main या फिर आप Git push origin master इस तरीके से चला सकते हो। तो आप क्या कर रहे हो, मास्टर पे कुछ यहाँ से पुश करना चाहते हो। देखो अब मेरा तो एक बार में हो गया, because यहाँ पर बिहाइंड द सीन कुछ चीजें थी जो मैंने ऑलरेडी कर रखी थी, बट आपको करनी पड़ेगी। तो एक बार देखते हैं क्या क्या वो चीजें हैं जो हम लोगों को पहले करनी पड़ेगी। और मैं अगर यहाँ पर आता हूँ अब एक बार और कोड्स पे क्लिक करता हूँ, तो देखिए कोड पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको दिखेगी दो फाइल्स यहाँ पर आ चुकी है जो मैंने उधर से भेजी थी। बट आप जब इस चीज़ को करोगे तो ये नहीं आएगी, because हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ से सेटिंग्स में जाता हूँ और सेटिंग्स में से मेरी एक SSH की है जो बनी हुई है ऑलरेडी, मैं उसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये जो मेरी की बनी हुई है उसको मैं डिलीट कर देता हूँ और ये हो गया डिलीट, ठीक है। अब इधर आते हैं हम लोग और मैं यहाँ पर फिर से चलाता हूँ Git push origin master, या उससे पहले हम लोग कुछ छोटा सा चेंज कर लेते हैं। चलिए एक बार, और hello there testing the data, ठीक है, कुछ छोटा सा चेंज किया हमने। और इधर आते हैं और लिखते हैं Git स्टेटस, और ये जो आपने फाइल वो मॉडिफाई की थी उसके बारे में आपको अब ऐड करना पड़ेगा पहले, फिर आपको कमिट करना पड़ेगा और कमिट में आपको लिखना पड़ेगा कि फाइल वन मॉडिफाइड, ठीक है, फाइल वन को मॉडिफाई किया गया है। अब मैं यहाँ पर फिर से वो कमांड चलाता हूँ, मैं एक बार क्लियर कर लेता हूँ। सबसे ऊपर लिखता हूँ Git push origin, और मास्टर ब्रांच में हम लोग क्या करना चाहते हैं, पुश करना चाहते हैं। अब ये मास्टर ब्रांच में जब हम लोग पुश करना चाहेंगे तो ये क्या बोल रहा है, make sure you have the correct access. पहले तो करने दे रहा था, अब नहीं करने दे रहा है। उसका रीजन क्या है कि पहले जब मैंने टेस्टिंग की थी तब ये SSH की मैंने कॉन्फ़िगर कर ली थी, तो उस वजह से ये जाने दे रहा था। बट अब ये यहाँ पर अलाउड नहीं है कि आप उसको डेटा को वहाँ पुश करो। उसका रीज़न है कि अगर कोई भी डेटा को पुश कर सकेगा तो फिर तो प्रॉब्लम हो जाएगी कि कोई भी आपके कोड को आ रहा है और चेंज करके जा रहा है, कोई भी आ रहा है कोड को चेंज करके जा रहा है। तो क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को अब कॉन्फ़िगर करनी होगी SSH की। तो इसको करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आएंगे और SSH की न्यू SSH की पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये आपको कुछ इस तरीके से लेके आ जाएगा। बट अभी हम लोगों को SSH की जनरेट भी करवानी होगी, तो मैं यहाँ पर इसका टाइटल लिख देता हूँ Git डेमो, ठीक है। और यहाँ पर आते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं SSH की GitHub, ठीक है, SSH की GitHub आपने यहाँ सर्च किया और ये देखिए सबसे ऊपर एक आ रहा है docs dot GitHub dot com पर जाना है आपको, यानी GitHub के डॉक्यूमेंटेशन पे जाना है और generate a new SSH key, ठीक है, आप एक नई SSH की जनरेट करने वाले हैं। और इधर नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहली चीज़ जो ये कहता है वो क्या कहता है, पेस्ट द टेक्स्ट बिलो, ठीक है, और आपका जो ईमेल है वो यहाँ पर रख देना। तो चलिए इसको पूरे को कॉपी कर लीजिए आप, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है और शिफ्ट इंसर्ट से पेस्ट कर देना है। और मैं जो अपना ईमेल है वो यहाँ पर डाल देता हूँ। तो जो ईमेल है मेरा वो है Bhagirath dot W S cube at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो ये ईमेल मैंने यहाँ डाल दिया और एंटर प्रेस कर दिया, ओके। और आपको फिर एंटर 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 ऐसे प्रेस करते जाना है, ठीक है। और एक्चुअली ओवरराइट करनी थी मुझे, तो एंटर एंटर प्रेस करते जाना है। ओवरराइट के लिए मुझे पूछ रहा है, बट आपको नहीं पूछेगा अगर आप पहली बार कर रहे हो तो। तो मैंने येस प्रेस किया ओवरराइट करने के लिए। फिर आपको कुछ भी और नहीं सिलेक्ट करना है, बस आपको एंटर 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 प्रेस करते जाना है। और आप देखेंगे कि ये क्या कर रहा है, एक की जनरेट इसने कर दी है। और वो की जनरेट करने के बाद और भी बहुत सारे टास्क हैं जो और करने बाकी है। तो चलिए इसको करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं। तो ये पहला काम मेरा हो चुका है, ठीक है। अब मैं नीचे आऊँगा और हम लोग क्या करेंगे, इस कमांड को रन करेंगे, ठीक है। Ensure the SSH agent is running. अगर आपका SSH agent रन नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इससे रन करवाना पड़ेगा। तो ये कमांड जो है आपका वो कॉपी कर लीजिए, ठीक है। इवैल नाम से जो कमांड है वो कॉपी कर लीजिए। मैं एक बार क्लियर चला देता हूँ और यहाँ पर शिफ्ट इंसर्ट के साथ पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो agent P I D one three four seven four मेरी ये बनी हुई है। यहाँ पर कुछ और बनी हुई थी, मतलब ये जो दिखा रहा है वो तो बता रहा है कि आउटपुट क्या आएगा, और ये जो है वो कमांड है जो डॉलर के साथ है ना, वो सारे कमांड्स है, ओके। तो एक बार ये हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको SSH की एजेंट को यहाँ पर जो है वो ऐड करना है, ये एक तरीके से आइडेंटिटी जनरेट करवानी है। तो हम लोग इस पूरे कमांड को कॉपी करेंगे और यहाँ पर शिफ्ट एंटर के साथ पेस्ट करेंगे और आइडेंटिटी एडेड, ठीक है। तो क्या हुआ, इस particular Bhagirath dot W S cube at the rate Gmail dot com नाम के ईमेल के साथ एक यूनिक SSH की जो है वो ऐड हो चुकी है। बट वो SSH की आपको तो दिखी नहीं, आपको तो वो GitHub को ले जाकर देनी है। तो अब उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग यहाँ पर नीचे जाएंगे और एक और टेक्स्ट यहाँ लिखा हुआ आप देख सकते हो। थर्ड जो है हमारा add new SSH key to GitHub dot git और टू your GitHub account. तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो ये एक और पेज खोल देगा आपके सामने। और आपको क्या करना है, अगर आपको कॉपी करना है, ठीक है, अगर आपको SSH की को कॉपी करना है तो आप ये कमांड चलाएंगे, ये जो क्लिप करके ये पूरा कमांड है ये चलाएंगे। और अगर आपको SSH की को देखना है तो अलग कमांड चलाएंगे। तो एक बार मैंने यहाँ पर शिफ्ट इंसर्ट से ये कमांड चलाया तो आप देख सकते हो इसने क्या किया, एक SSH की कॉपी कर दी है। मैं आपको दिखाता हूँ वो की कैसी दिखती है। ये जो है वो पूरी की है जो उसने कॉपी की है, ठीक है।
तो ये तो कॉपी करने के लिए, अगर आप चाहते हो क्लिपबोर्ड में वो डाले तो ये क्लिप कमांड चलाएंगे, और अगर आप चाहते हो नहीं क्लिपबोर्ड में नहीं डालना है तो आप चलाएंगे टेल कमांड, ठीक है। तो टेल कमांड से ये आपको पूरी की दिखा देगा कि ये वाली की आपकी है, ठीक है। अब हम लोगों की की आ, क्योंकि कॉपी हो चुकी है, मैंने यहाँ पर आ, जो है वो क्लिप कमांड पहले चलाया था तो क्लिपबोर्ड में वो कॉपी हो चुकी है। तो मैं सिंपली जाऊंगा और ये जो न्यू SSH की मैं ऐड कर रहा था Git डेमो, उसके बाद मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। एक्चुअली ये वापस हम लोगों को चलाना पड़ेगा एक बार क्लिप कमांड, और ये पेस्ट कर दूंगा। तो देखिए ये पूरी मेरी SSH की जो है वो आ चुकी है, और ऐड SSH की आप करेंगे यहाँ पर तो आपका जो ये सिक्योरिटी की है वो ऐड हो चुकी है। अब वापस चलते हैं और यहाँ से मैं चलाता हूँ Git स्टेटस। सबसे पहले देखते हैं Git स्टेटस में कुछ चेंज आया है क्या। तो git status nothing to commit, ठीक है। तो मतलब अभी कुछ चेंज नहीं आया है। और मैं यहाँ चलाता हूँ Git के बाद जो हमारा पुश कमांड है वो, तो Git push origin master, ठीक है, ओरिजिन में पुश करना है एंड origin master. तो ये क्या करेगा, अब आपको अलाउ करेगा कि आप मास्टर पे पुश कर सकते हैं। देखिए पहले अलाउड नहीं था, ध्यान रखिए अच्छे से कि जब आप लोग पहली बार करोगे तो वो आपको अलाउ नहीं करेगा, आपको SSH की कॉन्फ़िगरेशन वाला पूरा पूरा जो भी स्टेप्स है वो फॉलो करने होंगे, देन ये आपको अलाउ करेगा कि आप वहां पर पुश कर सकते हो, ओके। और अब अगर आप देखोगे तो मैं एक बार चलता हूँ मेरे प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है, जो भी हमारा प्रोजेक्ट था ये Git डेमो नाम से, उस पर आ जाते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फाइल टू और फाइल थ्री आ रहा है, फाइल वन मॉडिफाइड छः मिनट पहले मैंने यहाँ पर भेजा था, दस मिनट पहले ये एक और आया था। देखिए यहाँ जो जो फाइल्स हैं उसमें कब कौन सा एडिशन हुआ, कौन सा इंसर्शन हुआ, कौन सा डिलीशन हुआ, वो सारी चीज़ें लिखी हुई है, one deletion, three additions, okay. और बैक कर सकते हो आप एक बार और सारी फाइल्स आपको दिखेगी। अब अगर आपको एक नई फाइल ऐड करते हो, जैसे मैंने एक फाइल थ्री ऐड किया तो हम लोगों ने इधर लिखा file three dot H T X T, हम लोग चलाएंगे Git स्टेटस, तो ये बोलेगा अनट्रैक्ड फाइल है, आपने बोला ठीक है ट्रैक करो Git ऐड से। फिर आपने बोला Git कमिट, और कमिट में आप लिखो कि यहाँ पर हमने फाइल थ्री को जो है ऐड किया है, फाइल थ्री एडेड, ठीक है। तो आपने एक यहाँ पर क्या किया, कमिट चला दिया। अब आपको कमिट करने के बाद क्या करना है, तो यहाँ पर लिखना है Git पुश और पुश कर देना है Git पुश और origin मास्टर, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, origin में मास्टर पे अपना कोड पुश कर रहे हो। अभी आ, हम लोग मास्टर पे काम कर रहे हैं, बट आने वाले वीडियोस में हम लोग कुछ अलग अलग ब्रांचेस बनाएंगे और उन पर भी काम करेंगे, ठीक है। तो अभी मास्टर से मास्टर में गया है कोड, और आप यहाँ रिफ्रेश करोगे तो फाइल थ्री भी आपको दिख जाएगी। जैसे फाइल वन फाइल टू दिख रही है, फाइल थ्री दिख जाएगी, file three added thirty five seconds ago, ठीक है। तो आप इस चीज़ के लिए GitHub को यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो बिट बकेट को यूज़ कर सकते हो, दोनों में से किसी को यूज़ कर सकते हो। और बहुत सारे और भी सॉफ्टवेयर्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो, जो कि ऑनलाइन इस टाइप की सर्विस देते हैं, जहां पर आप अपनी repository फ्री में होस्ट कर सकते हो। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इस तरीके की वीडियोस लाने के लिए मोटिवेशन बना रहे। That's it for this video, thank you so much for watching.